Hello students, welcome in Mehta digital classes. Students, आपके चैप्टर नंबर सेवन का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया है। आज हम पार्ट पढ़ेंगे second. Okay students, first part के आपने क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट कर लिए होंगे I hope. And now start our part number second. देखिए पार्ट नंबर सेकेंड, यहाँ से स्टूडेंट्स, यहाँ से देखिए, ओके ध्यान से देखिए। अब क्या होता है, जो कि मिस्टर वोंका हैं वो ऐसा इन्वेंशन करना चाहते हैं कि वो किसी भी छोटे को जल्दी से जल्दी बड़ा बना सके, है ना, ऐसा इन्वेंशन करना चाहते हैं। तो देखिए वो सब मतलब कि अलग-अलग जगह घूमते हैं और पुरानी पुरानी चीज़ें इकट्ठी करके ले आते हैं। और क्या-क्या चीज़ें इकट्ठी करके लाए मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग जान, ये जानते हैं इसमें कि अब मिस्टर वोंका उन सब चीज़ों का क्या करेंगे। ओके, तो देखिए ऑल से स्टार्ट करते हैं हम अपना paragraph. All over the world Charlie, Charlie पूछता है सारा संसार घूमने के बाद। Mister Wonka went on, I tracked down very old and ancient animals and took an important little bit of something from each one of them, a hair or an eyebrow or sometimes it was no more than an ounce or two of the gem spread from between its toes. Students, इसमें जो चार्ली है वो ऐसे पूछ रहे हैं मिस्टर वोंका से कि आप पूरे वर्ल्ड में घूम के आए हो तो आप बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें लेके आए होंगे। एशियंट मतलब बहुत पुरानी पुरानी एनिमल्स की और बहुत सारी छोटी छोटी, बिट का मतलब होता है एकदम छोटी छोटी चीज़ें लेके आए हो। ईच वन ऑफ देम, सब चीज़ें छोटी छोटी लेके आए हो, जैसे कि ए, ए हेयर, जैसे कि किसी के बाल, किसी के आईब्रो, है ना, और सब बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप लेके आए हो। उम्र दराज चीज़ें जिनकी बहुत ज़्यादा मतलब कि जो बहुत ज़्यादा उम्र की है, ऐसी चीज़ें आप उठा उठा के लेके आए हो। While it was sleeping I track down the weasel pig, वो सारी चीज़ों के नाम बताते हैं जो भी वो लेके आते हैं ना, उन सब चीज़ों के नाम बताते हैं। कैपिटल लेटर में जो लिखे हुए हैं ये सारे उन चीज़ों के नाम है जो वो लेके आते हैं। The bonkling, the stork, the poly frog, the giant circular, the string the stink cellulant, the venomous squirrel. ऐसी वो चीज़ें क्या करते हैं, ये सारे जानवरों के नाम उन पुरानी पुरानी चीज़ों के नाम है जो मिस्टर वोंका संसार में घूमने के बाद उठा के लेके आते हैं। Okay, who can spit poison right into our eyes from fifty yards away. मतलब कि वो सारे घूमने के बाद में, यानी फिफ्टी जगह घूमने के बाद में उनको ये सारी चीज़ें मिली हैं, जिससे क्या बनाएँगे वो न्यू मेडिसिन बनाएँगे। But there no time to tell you about all now Charlie. वो चार्ली से ये सारी बातें बोल देते हैं और फिर बोलते हैं कि अब मुझे टाइम नहीं है तुमसे बात करने के लिए। ओके चार्ली, चार्ली और फिर आगे देखिए, let me just say quickly that in the end after lots of boiling and bubbling and mixing and testing in my inventing room. यहाँ पे इन्वेंटिंग रूम वो होता है जहाँ पे कोई भी चीज़ का नया, मतलब कि किसी चीज़ को नया नई चीज़ बनाई जाती है ना, वो इन्वेंटिंग रूम होता है। ओके, तो यहाँ पे वो वो क्या करते हैं, उन सब चीज़ों को लाते हैं और ला के जल्दी से क्विकली लेके आते हैं उनको, और ला के क्या करते हैं, लॉस्ट ऑफ बॉइलिंग, उनको उबालते हैं, बबलिंग उनमें थोड़े थोड़े बबूले से उठते हैं ना, उबालते हैं तो, एंड मिक्सिंग, और उन्हें सब मिक्स कर देते हैं, and testing in my inventing room, और सब चीज़ों को मतलब कि उनको टेस्ट करके देखते हैं कि किस तरह की क्या चीज़ बनी है, ऐसे मतलब कि उसको टेस्ट करके देखते हैं। टेस्ट मतलब कि ऐसे यहाँ पे चखने से नहीं है, मतलब ये है कि उन सब चीज़ों से क्या होता है, किसी को देते हैं तो उनका देखो प्रैक्टिकल करके देखते हैं वो, ठीक है। I I produced one tiny cupful of oily black liquid and gave four drops of it to a brave twenty year old Oompa Loompa volunteer to see what happened. जो देखिए इन्वेंटिंग रूम में उन्होंने ट्राई करके देखा ना, ट्राई करके देखने के बाद में उन्होंने क्या बनाया, ये जो प्रोडक्ट बनाया है, ये जो प्रोडक्ट बनाया है, जो भी उन्होंने उबाल के तैयार किए हैं ना, वो कटोरी में उसका वो एक कप फुल कर लेते हैं, मतलब कि पूरा भर लेते हैं। वो ब्लैक लिक्विड होता है, सिर्फ क्या होता है वो ब्लैक लिक्विड होता है। उसकी चार बूंदे ही देने से, उसकी चार बूंदे, उसकी जो चार बूंदे हैं ना, gave four drops of it to brave twenty year old, मतलब कि उन चार बूंदों को देख के उसने जो देखी ये एक ट्वेंटी फाइव ईयर का ओम्पा लॉम्पा वॉलेंटियर है, उन सब चीज़ों को देख के उसने पूछ लिया what happen, क्या है। तो what did happen, आप इसका क्या करेंगे, चार्ली आस्क्ड, चार्ली ने पूछा। It was fantastic, ये बहुत अच्छा है, cried mister Wonka, mister Wonka चिल्ला के बोले। The moment he swallowed it he began to wrinkling and shriveling Up all over and his hair started dropped off. कि जो ओम्पा और वोम्पा था, ओम्पा लोम्पा जिसका नाम है ना, ट्वेंटी ईयर का, ट्वेंटी फाइव ईयर का जिसकी एज थी, उसको वो वो काहे की दवाई उन्होंने इन्वेंशन की थी, किसी भी छोटे को बड़े करने की की थी ना। तो देखिए वो जैसे उनकी चार बूंदे बनाते हैं ना, फोर ड्रॉप्स बनाते हैं, तो वो ओम्पा और लोम्पा को दे देते हैं। देने से क्या हो जाता है कि उसके जो ना, देखो व्रिंकलिंग एंड श्रिंकलिंग, कि उसके मुंह पे, उसके मुंह पे क्या पड़ने लग जाती हैं, झुर्रियाँ पड़ने लग जाती हैं। अप ऑल ओवर उसके पूरे मुंह पे, and his hair started dropping off, और उसके बाल भी क्या होने लग जाते हैं, धीरे धीरे सफ़ेद होने लग जाते हैं। And his teeth started falling out, और उसके दांत भी क्या हो जाते हैं, गिरने लग जाते हैं। And before I knew it, और फिर पता चलता है he had suddenly become an old, फिर अचानक से पता चलता है कि वो क्या हो गया, बूढ़ा हो गया। फ्लो ऑफ सेवेंटी फाइव, वो कितने का हो गया लगभग सेवेंटी फाइव का, कितने का था, ट्वेंटी फाइव का, और कितने का हो गया, सेवेंटी फाइव का। And thus my dear Charlie was Winter Wonk invented, और इसलिए वो चार्ली को बोलते हैं मेरी चार्ली, मैंने क्या बना दी, विंटा वॉक इन्वेंटेड का मैंने एक बूढ़े होने की दवाई का क्या कर दिया, आविष्कार कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, ये तो आपका जो सेकंड पार्ट है ये कंप्लीट हो गया। इसके साथ में जो आपका चैप्टर है वो पूरा क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। अब हम करेंगे इस स्टेंजा के चार क्वेश्चन आपको दे रखे हैं, वो चारों क्वेश्चन आप समझ लीजिए और ये चारों क्वेश्चन आप अपनी नोटबुक में उतारिएगा। ओके स्टूडेंट्स, now देखिए question number first, what did Mister Wonka track down? Mister Wonka ने किसकी सर्च की? ट्रैक का मतलब होता है सर्च करना। किसकी सर्च की यानी क्या खोजा मिस्टर वोंका ने? बहुत पुरानी पुरानी चीज़ें खोजी ना, एनिमल्स का भी कुछ खोजा था। देखिए आंसर देखिए इसका यहाँ से, Mister Wonka track down very old and ancient animals. Mister Wonka ने बहुत ही पुरानी जानवरों की चीज़ें और बहुत ही पुरानी पुरानी चीज़ें खोजी। सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन देखिए, what animal did he track down? कौन से एनिमल्स को उन्होंने सर्च किया, मतलब कि उनके नाम लिखने हैं, वो क्या क्या चीज़ें लेके आए। तो सेकंड क्वेश्चन में नाम लिखने हैं ना उनके। He track down the whistle pig, bumbling, the stork, the polyflog, the stealing slug and the venomous squirrel. ये सारी चीज़ें वो उठा उठा के लेके आए एनिमल्स की, चाहे किसी की भी हो, वो सारी ये पुरानी पुरानी चीज़ें हैं जो वो उठा के लेके आए। ओके स्टूडेंट्स, आगे क्वेश्चन नंबर देखिए थर्ड, How many drops of the new mixture did he give to Oompa Loompa? कितनी ड्रॉप देनी थी ओम्पा लोम्पा को? कितनी देनी थी स्टूडेंट्स? आंसर देखिए, आंसर इसका अगले वाले पेज पे है, तो आंसर देखिए इसका कितनी ड्रॉप लेनी थी। He gave only four drops of the new mixture to Oompa Loompa. Oompa Loompa को कितनी ड्रॉप दे दी? चार ड्रॉप में ही वो क्या बन गया? बूढ़ा बन गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन लास्ट वाला क्वेश्चन आपका, find the word from the passage which mean the same as slinking. Slinking का मतलब होता है झुर्रियाँ पड़ना। इसका मीन्स क्या निकलता है यहाँ पे? सैवलिंग। ये देखो S I R V double L I N G है ना, तो देखिए ये आपको लिखना है, ये इसका ये मीन्स निकलता है, यानी झुर्रियाँ पड़ना, मुंह पे झुर्रियाँ आना, बुढ़ापे के थोड़े थोड़े ऐसे मतलब कि सिम्टम्स हो गए उसके, ठीक है, सिवलिंग। ओके स्टूडेंट्स, ये आपका जो ये आपका जो स्टूडेंट्स चैप्टर था वो कंप्लीट हो गया है। ओके, कल आपको इसके टेक्स्ट बुक के जो क्वेश्चन है ना पीछे दिए हुए हैं, ये क्वेश्चन भी आपको कंप्लीट करवा दूंगी। Okay students, thank you.